आगे पढ़ते हैं अगले बड़े खबर दिली से आपको बताते हैं यहाँ पर आदर्श नगर इलाके से जुड़ा एक सीसी टीवी सोशल मीडिया परते हैं इसी से वारल हो रहा है जिसमें एक तालिवे इल्म को दो लड़के मारते हुए दिख रहे हैं लाद को लाद घूस से माना शुरू करते था है हाला कि वीडियों पे दिख रहे हैं लड़के कम अमर के ही नजर आ रहे है तस्वीर आप देखिए दिन्दہरे पेरहमी से मार पीट का वीडियो ये वारल हो रहा है सेसी टीवी पर चाको बाजी होने के बावजूद अभी तक कोई शुकायत नहीं दी गई है इस बार भी भीड तमाशाइब बरी रही लोग वहां से गुजर रहे थे लेकिन किसी ने भी दखल अंदाजी करने की कोशिश नहीं की और ये लोग एक दूसरे को जबदस तरीके से मारते रहे तो ये दिली के आदर्शोय नगर इलाके का वाक हैं एक दूसरी की पिटाए का रहे हैं फिर एक और लड़का यहां पर नज़र आ रहा है जबदस तरीके से एक दूसरी को मारते रहे हैं तो ये सीसी टीवी सोशल मीडिया पर तेजी से वारल हो रहा है लेकिन अभी तक किसी भी फरी की तरफ से कोई शुकायत नहीं की गई है और दिन दहाडे बे रहमी से मार पी चाकू बाजी होने के बावजूद भी अभी तक पोलिस को कोई शुकायत नहीं दी गई है और इस बार भी भी तमाशाई बनी रही तो ये तस्वीर आप देख रहे हैं कितने काफी लोग यहां पर नज़र आ रहे हैं क्या ये सभी सा मारता हुआ लाता है दूस्ते शक्सको और भज़ ज़ाद कम उम्रके नहीं लग रहे हैं ये लोग बच्चे ही लग रहे हैं और पीचे से एक और लड़का आता है जो दूसरे लड़के को एक तिसरे लड़के की पिटाई करने में हेल्प करता हुआ नजर आ रहा है और फि क्या CCTV में कैद हो गया कि इस तरह से नौजवान लड़के एक शक्स की एक लड़के की पिटाई करते हुए नजर आ रही है तो लाते घुसे बजाते हुए नजर आ रही है दो लड़के एक लड़के को जबर्दस तरीके से पीटते हैं अलगे एक लड़का तीसरा भी यहाँ नजर आ रहा है लेकिन वह इस वाइट में इंवाल्व नजर नहीं आ रहा है और पीछे भी कुछ लोग है यह ऐसा दिख रहा है कि इन में से एक दो लोग इन ही के साथ हैं तो तस्वीरे देखिए लोग तमाशाई बने रहें किसी ने इस से पूरे जगड़े को रोखने की भी कोशिश नहीं की तो वाकिया सिसी डीवे में कैद हो गया और सिसी डीवे में कैद हुआ यह वाकिया सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है